BSc part one BSc part one physics second paper wave and oscillations में हमने पिछले अपने व्याख्यान में यूनिट सेकंड को प्रारंभ कर दिया था और यूनिट सेकंड के प्रारंभ में हमने वेव मोशन क्या है, वेव मोशन का क्या अर्थ होगा, उसको भली भांति समझ लिया था। साथ ही करेक्टरिस्टिक ऑफ वेव, तरंग के जो लाक्षणिक गुणधर्म हैं और इस तरंगों के अध्ययन में जो पद बार-बार हमें सुनने को मिलेंगे उन सब को भी हमने विस्तृत रूप से समझ लिया था। ऐसे करीबन 12-13 पदों को मैंने आपको समझा दिया था। तो इन दोनों काम के बाद अब हम वेव इक्वेशन की तरफ चलते हैं। सबसे पहले जो हम कार्य करते हैं वह है one dimensional wave equation. One dimensional wave equation को ड्राइव करने के बाद हम फिर थ्री डायमेंशनल केस लेंगे। तो सबसे पहले हम one dimensional wave equation derive कर रहे हैं। आप महसूस कर रहे होंगे इस तरह के वेव एंड ऑसिलेशंस के अध्ययन में फिजिक्स के साथ-साथ कैलकुलस का भी काफ़ी उपयोग हो रहा है, लिमिट्स के काफ़ी उपयोग हो रहे हैं। आप डायग्राम देखिएगा, मैंने कोई बिंदु x बराबर जीरो पर कोई वेव का सोर्स बताया है, डायग्राम में आप देखिए, और उसका जो विस्थापन है वह विस्थापन बाई जीरो लिखा है। मान लीजिएगा प्रारंभिक अवस्था यानी t बराबर जीरो पर जो ओरिजिन पॉइंट है उसमें एक डिस्टरबेंस क्रिएट हो रहा है और जो डिस्टरबेंस के कारण डिस्प्लेसमेंट मिल रही है हम उसको लिखते हैं y is equals to F T, यानी जो डिस्प्लेसमेंट है, displacement is the function of time. हम इनिशियल पॉइंट पे लें जहाँ पर कि टाइम जीरो है तो t के स्थान पर जीरो कर देंगे। ओके, अब आप देखिएगा कि जो डिस्टरबेंस हुई है ओरिजिन पॉइंट पर, उस डिस्टरबेंस के कारण एक वेव मूव कर रही है और मान लीजिएगा यह पॉइंट ओ से मूव करके x दूरी पर चलती है और x दूरी पर जाकर के बिंदु P है, जहां बिंदु P पर इसका जो वेलोसिटी है वह v है। तो P बिंदु तक पहुँचने में जो समय लगेगा वो समय t is equals to x by b हो गया, है ना। यानी ओरिजिन पॉइंट O से डिस्टरबेंस को पॉइंट P तक पहुँचने में जो समय लगा x बाई बी हो गया। Therefore t minus x by b is equals to zero. अब हम ये समझें, जब वेव पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में मूव कर रही है तो किसी टाइम t पर बिंदु P पर तरंग के कारण जो डिस्टरबेंस है वह उतना ही होगा जितना कि O बिंदु पर एक्स बाई बी समय पहले होता है। अर्थात t समय में बिंदु P पर जो डिस्प्लेसमेंट की समीकरण हमको मिलेगी वह समीकरण मिलेगी y is equals to f of t minus x by b। ध्यान रहे, इस समय ओरिजिन पॉइंट O से जो डिस्टरबेंस प्रोपेगेट हो रहा है वह डिस्टरबेंस पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जा रहा है। हमने P बिंदु ऐसा ही लिया है। मान लीजिएगा अगर डिस्टरबेंस ओरिजिन पॉइंट से माइनस एक्स दिशा में प्रोपेगेट करे तब डिस्प्लेसमेंट की जो इक्वेशन होगी वह इक्वेशन किस प्रकार से होगी। वह इक्वेशन मैंने लिखा है y is equals to t plus x by b। आप देखिएगा, अतः x direction में प्रोपेगेट करने वाली जो वेव है उसका जनरलाइज फॉर्म किस प्रकार से लिखा जाएगा, हम इन दोनों टर्म को जोड़ सकते हैं। जब हम इन दोनों टर्म को जोड़ देंगे तो यह एक्सप्रेशन इस प्रकार से हो गई है, y is equals to f of t minus x by b plus g, g is a function of t plus x by b। इसमें जो डिस्प्लेसमेंट y है वह x बाई x और t का फलन है तथा f और g जो हमने लिए हैं वो हमें कोई अननोन दो फंक्शन हैं। अब मान लीजिएगा मैं थोड़ा सा मैथमेटिक्स को आगे बढ़ाता हूँ। मैंने कहा ये जो व्यापक तरंग का समीकरण है, इस व्यापक तरंग के समीकरण में हमने t minus x upon b, t minus x upon b को u माना है और t plus x by b को हमने w माना है। और फिर हम इस प्रकार से पार्शियल डिफ्रेंशिएशन करते हैं कि जो u और w माना गया है उसका dt by d u, d t by d w ज्ञात करते हैं, जो आप देख सकते हैं एक आ रहा है, साथ ही dx by d u minus b के इक्वल प्राप्त हो रहा है, जबकि dx by d w b के प्राप्त हो रहा है। और इस रिजल्ट को मैंने इक्वेशन नंबर से वन से मार्क किया है।
अब आप छोटा सा काम कीजिएगा और वह कैलकुलस का है कि जो व्यापक समीकरण है, इस व्यापक समीकरण को आप समय के रेस्पेक्ट में डबल डेरिवेटिव कर दें, साथ ही साथ x के रेस्पेक्ट में भी इसका डबल पार्शियल डिफरेंशिएशन ज्ञात करें। तो देखिएगा, जैसे जो व्यापक समीकरण है, मैंने पहले उसको समय के सापेक्ष डबल डिफरेंशिएट किया है, पार्शियल डिफरेंशिएशन किया है, तो मैंने पहले लिखा है d y by d t is equals to d f by d u d u by d t plus d g by d w d w by d t, और समीकरण एक से हम रिजल्ट्स जो प्राप्त हुए हैं उनका प्रयोग करते हैं, फिर डबल डिफरेंशिएशन कर देते हैं। तो डबल डिफरेंशिएशन करने पर हमको जो रिजल्ट प्राप्त हो रहा है वह रिजल्ट क्या है, d two y by d t square is equals to d two f u upon d u square plus d two g W divided d two g W by d W square. यानी कि जो व्यापक समीकरण है हमने उस व्यापक समीकरण का समय के सापेक्ष डबल पार्शियल डिफरेंशिएशन कर दिया है। अब इसी प्रकार से राइट हैंड साइड में भी आप देखिएगा, राइट हैंड साइड में मैंने जो व्यापक समीकरण है उस व्यापक समीकरण का मतलब y is equals to f of u plus g of w, इस व्यापक समीकरण को मैंने समय x के सापेक्ष डबल डिफरेंशिएशन किया है। तो सबसे पहले मैंने d y by d x ज्ञात कर लिया है, समीकरण एक से मान रख दिए हैं, और समीकरण एक से मान रखने के बाद फिर एक बार और इसको मैंने डिफरेंशिएट किया है। तो इस प्रकार से मुझे व्यापक समीकरण का x के सापेक्ष डबल पार्शियल डिफरेंशिएशन प्राप्त हो गया है और इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू कहा है। अब आप देख सकते हैं इक्वेशन नंबर टू में राइट हैंड साइड में जो पद आ रहा है विद इन स्क्वायर ब्रैकेट, उसका मान आप टाइम के रेस्पेक्ट में जो डबल डेरिवेटिव प्राप्त हुआ है उससे रख सकते हैं, और जब इस मान का आप प्रयोग करेंगे तो ये समीकरण किस प्रकार की बन रही है जरा देखिएगा। हमने इस आ, समय जो रिजल्ट निकला है टाइम का डबल डेरिवेटिव का, उसका मान का उपयोग कर लिया है और इस प्रकार से हमें समीकरण प्राप्त हो रही है d two y by d x square is equals to one upon b square d two y by d t square. और हम इस समीकरण को लिख सकते हैं d two y by d t square is equals to v square d two y by d x square. खास बात क्या है? खास बात यह है कि x के रेस्पेक्ट में जो डबल डिफरेंशिएशन है X का जो डबल डेरिवेटिव है उसका जो मल्टीपल फैक्टर है वह मल्टीपल फैक्टर बी स्क्वायर है, बी वेलोसिटी ऑफ वेव है। इसका अर्थ हुआ जब कभी हमें वेव मोशन का इस प्रकार का समीकरण मिले तो हमें x के रेस्पेक्ट में जो भी डबल डेरिवेटिव है उसका मल्टीपल को पकड़ लेना है और वह मल्टीपल का जो होगा वह मल्टीपल बी स्क्वायर होगा। और इस प्रकार से ये जो इक्वेशन ड्राइव हो गई है, यह equation one dimensional, one dimensional wave equation प्राप्त हो गई है। और इस वेव इक्वेशन का जो महत्व है वो मैंने आपको बताया है, क्योंकि d two u d two y by d x square का जो मल्टीपल है वो बी स्क्वायर के इक्वल होता है। हमको वेग का मान पृथक रूप से ज्ञात नहीं करना पड़ता। अब हम इस इक्वेशन के सॉल्यूशन को भी चेक कर सकते हैं। जो वन dimensional wave equation हमें प्राप्त हुई है, इसका जो सॉल्यूशन है वह solution y is equals to A sine of omega t minus k x हो सकता है अथवा y is equals to A cos of omega t minus k x हो सकता है। हम गणित से जानते हैं कि अगर ये इस प्रकार का सॉल्यूशन है तो निश्चित रूप से ये उस वेव इक्वेशन को सेटिस्फाइड करना चाहिए। तो हमने क्या किया, y is equals to A sine omega t minus k x यदि वेव इक्वेशन का सॉल्यूशन है तो हम इसको सेटिस्फाइड करेंगे, सेटिस्फाइड होना चाहिए तभी ये सॉल्यूशन होगा। और इस बात को तय करने के लिए हमने <clears throat> इसका टाइम के रेस्पेक्ट में डबल डेरिवेटिव ज्ञात किया है। देखिएगा वह डबल डेरिवेटिव आ गया है d two y by d t square is equals to minus omega square y, और इससे वाई का मान हमने निकाल लिया है, वाई का मान निकल के आ गया है minus one upon omega square d two y by d t square. Wave equation में जो द्वितीय पद है वो x के रेस्पेक्ट में डबल डेरिवेटिव है, इसलिए सॉल्यूशन का हमने डबल डेरिवेटिव x के रेस्पेक्ट में निकाल लिया है और वह मान हमें प्राप्त हो गया है d two y upon d x square is equals to minus k square y, और इससे y का मान ज्ञात हो गया है minus one upon k square d two y by d x square. हमें लेफ्ट साइड और राइट साइड में आप देखिएगा दोनों जो समीकरण प्राप्त हुई हैं y की प्राप्त हो गई हैं, अतः हम इन y की समीकरण को तुलना कर देते हैं, तुल्य कर देते हैं, तो हमें समीकरण प्राप्त हो रही है one upon omega square d two y by d t square is equals to one upon k square d two y by d x square. और इस रिजल्ट से जो समीकरण प्राप्त हो रही है वह समीकरण है d two y by d t square is equals to omega square by k square d two y by d x square.
हम जानते हैं, कल हमने आपको वेव मोशन में जो करेक्टरिस्टिक ऑफ वेव्स हैं उनमें डिफाइन किया था, omega is equals to two pi nu होता है, जबकि के प्रोपेगेशन कांस्टेंट होता है। और मैंने कल आपको समझाया था प्रोपेगेशन कांस्टेंट का जो मान है टू पाई बाई लैम्डा होता है। दोनों रिजल्ट्स का हम प्रयोग करते हैं। प्रयोग करने पर हमें जो रिजल्ट्स प्राप्त हो रहे हैं, d two y by d t square is equals to nu lambda square d two y by d x square. हम जानते हैं वेलोसिटी जो वेव है उसको न्यू लैम्डा लिखते हैं। देयरफॉर ये एक्सप्रेशन किस प्रकार की बन गई है, d two y by d t square is equals to b square d two y by d x square. अर्थात ये जो सॉल्यूशन आया है यह सॉल्यूशन जो हमारी वन dimensional wave equation है उसको सेटिस्फाइड कर रहा है। अतः यह सिद्ध हो जाता है कि वन dimensional wave equations के जो सॉल्यूशंस हैं वो y is equals to a sine omega t minus k x हो सकते हैं अथवा y is equals to a cos of omega t minus k x हो सकते हैं। वन dimensional wave equation को समझने के बाद, इसके सॉल्यूशन को समझने के बाद, इसका ड्राइव करने के बाद कल हम थ्री dimensional wave equation पर हल करेंगे। धन्यवाद।